हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल RS NOTES पर। और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आपका हरियाणा_Police का एग्जाम होने जा रहा है, तो उसके लिए हम आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। और विषय होगा हमारा दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था। दोस्तों इस एग्जाम में जो है एक या दो क्वेश्चन भारतीय अर्थव्यवस्था से पूछ लिए जाते हैं, तो आपको वे क्वेश्चन करवाएंगे जो कि बार-बार पूछे गए हैं और आगे पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा, वीडियो अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करें। पहला है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत सरकार को सर्वाधिक राजस्व प्राप्त होता है? निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत सरकार को सर्वाधिक राजस्व प्राप्त होता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, विक्रय कर, उत्पादन शुल्क, आयकर, मनोरंजन कर। तो सबसे ज़्यादा कर जो है किससे प्राप्त होता है? ये होता है आयकर से, जो कि आय होती है उससे पे कर लगता है दोस्तों। तो सबसे ज़्यादा जो है सर्वाधिक राजस्व प्राप्त होता है भारत सरकार को आयकर से, याद रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन सी। ठीक है, अगला देखिए, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? डब्ल्यू टी ओ जिसे कहा जाता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कहाँ हुई थी? और डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय पूछ लिया आपसे दोस्तों, तो कहाँ पर होगा ये? ये होगा जनेवा में। कहाँ पर? जनेवा में दोस्तों डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय है। ठीक है, तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में। ठीक है, डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में, मुख्यालय पूछ ले तो इसका है जनेवा में। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला देखिए, अगला O N G C, O I C, N T P C तथा सेल के बाद जिस नवरत्न पी एस यू को महारत्न का दर्जा दिया गया है वह कौन सा है? O N G C, O I C, N T P C तथा सेल के बाद जिसे नवरत्न पी एस यू को महारत्न का दर्जा दिया गया है वह कौन है? तो ये है दोस्तों Coal India Limited. Coal India Limited को जो है महारत्न का दर्जा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, हर क्वेश्चन महत्वपूर्ण होगा दोस्तों, वही क्वेश्चन करवाए जाएंगे जो बार बार पूछे गए हैं एग्जाम्स में। अगला, निगम कर किसके द्वारा अधिरोपित किया जाता है? निगम कर किसके द्वारा अधिरोपित किया जाता है? राज्य सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, स्थानीय शासन या राज्य सरकार भी, केंद्र सरकार भी। तो निगम कर जो है दोस्तों आप सबको पता होगा, ये किया जाता है केंद्र सरकार द्वारा अधिरोपित। ठीक है दोस्तों, याद रखिए ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। ठीक है, चलते हैं अगले पर। अगला, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष इनके द्वारा प्रकाशित किया जाता है। भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष किनके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? ऑप्शन है वाणिज्य मंत्रालय, सीएसओ, वित्त मंत्रालय या आर्थिक मामलों का मंत्रालय। तो ये प्रकाशित किया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, वित्त मंत्रालय द्वारा। भारत का आर्थिक सर्वेक्षण जो है प्रतिवर्ष वित्त मंत्रालय द्वारा जो है प्रकाशित किया जाता है दोस्तों। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, अगला है, आयकर से प्राप्त राशि किसको जाती है? आयकर से जो प्राप्त राशि में मिलती है सरकार को, वो कौन सी सरकार को जाती है? दोस्तों वो जो आयकर है उसकी राशि केंद्र सरकार को भी जाती है और राज्य सरकार को भी जाती है। साठ प्रतिशत जो राशि होती है वो केंद्र सरकार को जाती है और चालीस प्रतिशत जो है वो किसको जाती है दोस्तों? ये जाती है राज्य सरकार को। तो दोनों के पास ही जाती है दोस्तों। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी, दोनों को जो है आयकर की राशि जाती है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। ठीक है, अगला देखिए, नाबार्ड का संबंध किसके विकास के साथ है? नाबार्ड का संबंध किसके विकास के साथ है? क्या है कृषि क्षेत्र और ग्रामीण इलाके, भारी उद्योग, बैंकिंग क्षेत्र या स्थावर संपदा? तो नाबार्ड का जो संबंध है दोस्तों वो है आपका कृषि क्षेत्र और ग्रामीण इलाकों से। नाबार्ड का संबंध किससे है? कृषि क्षेत्र और ग्रामीण इलाकों से इसका संबंध है दोस्तों, याद रखिएगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगला, गांधीवादी अर्थव्यवस्था का आधार क्या था? गांधीवादी अर्थव्यवस्था का आधार क्या था? आपके सामने चार ऑप्शन है, मशीन आधारित विकास, खादी एवं कुटीर उद्योग आधारित विकास, विदेशी सहायता आधारित विकास या उपरोक्त में से कोई नहीं। गांधीवादी अर्थव्यवस्था का आधार क्या था दोस्तों? ये था खादी एवं कुटीर उद्योग आधारित विकास, उनका गांधीवादी अर्थव्यवस्था का आधार था। तो ऑप्शन बी इसका आंसर होगा दोस्तों। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे दोस्तों एग्जाम में, एक भी क्वेश्चन छोड़ेगा नहीं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना केवल चार वर्ष की थी? निम्न में से कौन सी पंचवर्षीय योजना जो है केवल चार वर्ष की थी? तीसरी, चौथी, पांचवी या सातवीं? कौन सी पंचवर्षीय वर्षीय योजना केवल चार वर्ष की थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी वो केवल चार वर्ष की थी दोस्तों, याद रखिएगा। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। ठीक है, अगला देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र के निम्नलिखित उपक्रमों में से कौन सा नवरत्न नहीं है? तो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम है उनमें से कौन सा नवरत्न नहीं है? दोस्तों ओएनजीसी है, जिसकी फुल फॉर्म है oil and natural gas corporation, BPCL है, भेल भी है, लेकिन जो एमआईएनएल है वो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में से नवरत्न नहीं है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन डी। अगला देखिए, भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई और लागू की जाती है? भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई और लागू की जाती है? केंद्र सरकार द्वारा, एसोचैम या भारतीय रिजर्व बैंक या फिक्की द्वारा? तो जो मौद्रिक नीति है दोस्तों ये बनाई जाती है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा दोस्तों। आरबीआई जो है, आरबीआई जो है मौद्रिक नीति ये बनाता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे पूछ ले कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी तो आपको बता देना है वर्ष 1934 में जो है आरबीआई की स्थापना हुई थी दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा।
अगला देखिए, भारत में कृषि में बेरोजगारी का स्वरूप क्या है? भारत में कृषि में बेरोजगारी का स्वरूप क्या है? केवल मौसमी भी है दोस्तों और केवल प्रच्छन्न भी है, दोनों ही जो हैं भारत में कृषि बेरोजगारी का ये दोनों ही स्वरूप हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों इसके जवाब होंगे दोस्तों, ए और बी दोनों। ठीक है, अगला है, भारतीय रिजर्व बैंक के लेखा वर्ष की अवधि क्या है? भारतीय रिजर्व बैंक के लेखा वर्ष की अवधि क्या है? भारतीय रिजर्व बैंक के लेखा वर्ष की अवधि क्या है दोस्तों? क्या वो अप्रैल से मार्च है, जुलाई से जून है, जनवरी से दिसंबर है या अगस्त से जुलाई है? तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है अपनी लेखा जोखा दोस्तों वो करता है जनवरी से दिसंबर तक के मध्य, यानी उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट वो होता है जनवरी और कहाँ तक करता है दिसंबर तक वो अपना लेखा वर्ष तैयार करता है दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। अगला देखिए, भारत में फेरा का स्थान किसने ले लिया है? भारत में फेरा का स्थान किसने ले लिया है? फेमा ने, फैटा ने, फैना ने या फैला ने? दोस्तों भारत में फेरा का स्थान ले लिया है ऑप्शन ए फेमा ने। ऑप्शन ए इसका एग्जैक्ट आंसर होगा दोस्तों कि फेरा ने, फेरा का स्थान ले लिया है फेमा ने, ऑप्शन ए दोस्तों। अगला देखिए, कौन सा शब्द बैंकिंग से संबंधित नहीं है? कौन सा शब्द जो है बैंकिंग से संबंधित नहीं है? क्या वो एस एल आर रही है, सावधि जमा या सी आर आर या एन ई ई आर? तो कौन सा शब्द जो है बैंकिंग से संबंधित नहीं है? तो ये नहीं है दोस्तों S L R. S L R जो है बैंकिंग से संबंधित नहीं है, इसका एग्जैक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए। ठीक है, चलते हैं अगले पर। मुक्त व्यापार का अभिप्राय क्या है? मुक्त व्यापार से आपका क्या अभिप्राय है? क्या वो एक देश से दूसरे देश को माल का संचालन है, माल का निःशुल्क संचालन है, माल और सेवाओं का अनियंत्रित आदान प्रदान है या निःशुल्क व्यापार है?
तो मुक्त व्यापार से संबंधित बात है दोस्तों, निःशुल्क व्यापार से। ऑप्शन डी दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी। अगला देखिए, टूथपेस्ट उत्पाद को निम्नलिखित में से किसके अधीन बेचा जाता है? टूथपेस्ट जो उत्पाद है दोस्तों, घरों में जिसका इस्तेमाल किया जाता है, उसको निम्नलिखित में से किसके अधीन बेचा जाता है? क्या वो एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा है, एकाधिकार है या द्वि अधिकार है? तो ये बेचा जाता है दोस्तों एकाधिकार। एकाधिकार के अधीन टूथपेस्ट उत्पाद को दोस्तों बेचा जाता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। अगला देखिए, स्वतंत्र भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का पहला निगम कौन सा है? स्वतंत्र भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का पहला निगम कौन सा है? क्या वो हिंदुस्तान इस्पात निगम भिलाई है जो कि उड़ीसा में है, भारतीय राज्य व्यापार निगम है, भारतीय खाद्य निगम है या दामोदर घाटी निगम है? स्वतंत्र भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का पहला निगम जो था दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए, हिंदुस्तान इस्पात निगम भिलाई, जो कि उड़ीसा में है। ये सार्वजनिक क्षेत्र का पहला निगम है दोस्तों। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले पर। डब्ल्यूटीओ मुख्यतः निम्नलिखित में से किसको बढ़ावा देता है? डब्ल्यूटीओ मुख्यतः निम्नलिखित में से किसको बढ़ावा देता है? क्या वो वित्तीय समर्थन है, विश्व शांति है, एक पक्षीय व्यापार है या बहुपक्षीय व्यापार है? तो डब्ल्यूटीओ जो मुख्यतः निम्नलिखित में से दोस्तों बहुपक्षीय व्यापार को बढ़ावा देता है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, और अंतिम है दोस्तों देखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि मुद्रा का निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कार्य है? मुद्रा का निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कार्य है? क्या वो अस्थगित भुगतान का मानक है, क्रेडिट का आधार है, मूल्य का अंतरण है या मूल्य का मापन है?
मुद्रा का निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कार्य है? तो मुख्य कार्य है दोस्तों मूल्य का मापन। मुद्रा का निम्नलिखित में से मूल्य का मापन मुख्य कार्य है दोस्तों। ऑप्शन डी इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो लीजिए दोस्तों आपकी वीडियो होती है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइएगा और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए और रोचक प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।